हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का फिर से हमारे इस चैनल Devprit पर स्वागत है। तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जो बात करने वाले हैं कि Milne's predictor and character method क्या होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका स्क्रीनशॉट आ चुका है। ये बंदे ने हमें हम कमेंट किया था कि सर आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाएं, तो इसलिए मैंने मैं इस टॉपिक को लेके आया हूँ। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। लेकिन यार देखो, मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ, आप वीडियो देखने के बाद ये मत कह, कह देना कि हम आपके यहाँ कौन नहीं जानते, भाई आपको नहीं जानते, जाओ बाहर में जाओ, हम लाइक सब्सक्राइब करने वाले नहीं हैं। ऐसा भाई नहीं करना यार, प्लीज़। यदि पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलो चलते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो चलिए दोस्तों, मैं आ चुका हूँ अपने कॉपी पे और मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा एक क्वेश्चन के थ्रू कि हम लोग milnes method को हम लोग कैसे सम, अ, हम लोग ईजी से समझ सकते हैं। तो चलिए इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक क्वेश्चन लेंगे सिंपली। तो जैसे कि आप देख सकते हो, तो जैसा कि क्वेश्चन देख सकते हो दोस्तों, क्या कह रहा है कि by using the Milne's method find y where x equal to zero point four is the solution of d y by d x equal to y square minus x square and boundary condition हमको दिया हुआ है क्या कि वाई जीरो, मतलब देखो वाई ब्रैकेट में जब जीरो हो ना, इसका मतलब क्या है, जो ब्रैकेट वाला संख्या है ना वो एक्स का मान है, ठीक है। जब हमारा एक्स जीरो होगा तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा वन। उसी तरह से जब हमारा एक्स जीरो पॉइंट वन है तो हमारा वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा one point one one. Y zero, जब हमारा एक्स का वैल्यू जीरो पॉइंट टू है तो वाई का वैल्यू कितना आ जाता है वन पॉइंट टू। उसी तरह से जब हमारा एक्स का वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री है तो वाई का वैल्यू कितना है वन पॉइंट फोर टू। तो हमको क्या निकालने के लिए कह रहा है कि जब हमारा x का वैल्यू जीरो पॉइंट फोर होगा तो हमारा y का वैल्यू कितना होगा, आप ये हमको निकाल के बताओ, क्वेश्चन में कह रहा है, ठीक है। कौन सा मेथड से, milnes method से। तो चलिए इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। फॉर्मूला होगा तो बस सरपट्टा करके बना देंगे इसको। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो फॉर्मूला होता है ना milnes predector formula, इसको हम लोग क्या लिखते हैं, milnes predictor formula. ओके दोस्तों, तो देखो इसको क्या लिखते हैं वाई फोर, तो प्रीडेक्टर है तो इसलिए आप यहाँ पे पी लगा दो, ओके। इक्वल टू क्या होता है वाई नौ, y zero plus four by three H two F one minus F two plus two F three. ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। उसी तरह से होता है क्या, एक मिलनेस कैरेक्टर फॉर्मूला होता है। क्या होता है, Milne's character, corrector, C O double R E C T O R, ठीक है, फॉर्मूला।
ओके, तो देखो कैरेक्टर है तो आप यहाँ पे वाई फोर का वाई फोर लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद कैरेक्टर है तो यहाँ पे सी लगा दो सिंपली, इक्वल टू क्या होता है y two plus h by three F two plus four F three plus F four होता है। ओके दोस्तों, तो देखो अब यहाँ पे बात आती है एच। एच क्या होता है, एच का मतलब होता है कि एक एक्स से दूसरे एक्स का डिफरेंस कितना है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे टेबल लेके समझा देता हूँ। जैसे हमारे पास एक्स का वैल्यू है, वाई का वैल्यू है, और हमको दिया हुआ है फंक्शन एफ क्या दिया हुआ है, हमको दिया हुआ है y square minus x square दिया हुआ है, ठीक है। <clears throat> तो देखो दोस्तों, तो हमको दिया हुआ है एक्स वन, ठीक है, एक्स नॉट दिया हुआ है, एक्स वन दिया हुआ है, एक्स टू दिया हुआ है, एक्स थ्री दिया हुआ है और एक्स फोर भी हमको दिया हुआ है, ठीक है। तो जैसा कि देख सकते हो हमको जो हमारा है यहाँ पे बाउंड्री कंडीशन, यहाँ पे एक्स नॉट जीरो दिया है, x one zero point one दिया है, उसी तरह x two zero point zero two दिया है, x three zero point zero three दिया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ सभी को। तो कितना दिया है, जीरो दिया है, जीरो पॉइंट वन दिया है, उसके बाद zero point two, zero point three and zero point four पे हमको निकालने के लिए बोला है वाई का मान, ठीक है। तो वाई क्या क्या दिया है बाउंड्री कंडीशन में देख लेते हैं। दिया है one, one point one, one दिया है, फिर उसके बाद दिया है वन पॉइंट वन वन, उसके बाद क्या दिया है दोस्तों, वो दिया है one point two five, one point two five, उसके बाद दिया है वन पॉइंट फोर टू, और हमको निकालने के लिए बोला है जीरो पॉइंट फोर पे क्या आएगा। तो चलो हम यहाँ पे लिख देता हूँ क्या वाई फोर हमको निकालने के लिए बोला है, यहाँ पे वाई फोर लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखो दोस्तों, एफ, एफ क्या होता है, वाई एस हमको दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, d y by d x equal to y square minus x square. तो d y by d x को आप क्या लिख सकते हो, वाई डैश भी लिख सकते हो, ठीक है, वाई डैश भी ऐसे भी लिख सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे एफ लेके चल रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं। यदि आप यहाँ पे वाई लेके चलोगे तो आप यहाँ पे फॉर्मूला में वाई यहाँ पे दे दोगे, यहाँ भी वाई दे दोगे, यहाँ भी वाई डैश दे दोगे, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो देखो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, जैसे y square minus x square, तो वाई का वैल्यू कितना है वन, वन का स्क्वायर माइनस जीरो, तो हमारा वैल्यू कितना आएगा, वन ही आएगा। उसी तरह से आप क्या करो, यहाँ पे देखो वाई का वैल्यू कितना है, वाई टू स्क्वायर हो जाएगा, वाई टू स्क्वायर का वैल्यू कितना है वन पॉइंट वन वन का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर। तो जब इसको करेंगे तो हम लोग क्या हो जाएगा, घटाएंगे तो हो जाएगा one point two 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 one, okay. उसी तरह से यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों कि वन पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट टू, क्योंकि क्या दिया हुआ है y square minus x square, तो हमारा वाई का वैल्यू जितना है इसमें से हम लोग एक्स स्क्वायर का वैल्यू घटा देते हैं, ठीक है। इतना सिंपल है, बताओ, one point nine two six four, okay. उसी तरह से आप यहाँ पे कर सकते हो, कितना हो जाएगा वन पॉइंट फोर टू का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट थ्री का स्क्वायर। तो जब हम लोग स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, one point इस सॉरी इसका जो होगा हमारे पास निकला है one point five, one point five two फिर टू फाइव, ओके कैलकुलेशन में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। उसी तरह जब इसको हम लोग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा one point nine two six four, okay दोस्तों। तो देखिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब हम लोग के पास देखो सब डाटा आ चुका है हमारे पास, एच का वैल्यू भी हमारे पास आ चुका है। एच का वैल्यू क्या होता है, एच होता है कि एक्स का डिफरेंस जीरो में से जीरो पॉइंट वन को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, ठीक है। Zero point one, zero point one में से जीरो पॉइंट टू को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, डिफरेंस कितना है जीरो पॉइंट वन का है, तो हम लोग एच का वैल्यू जीरो पॉइंट वन लेंगे। तो चलिए आप क्या करेंगे, सिंपली हम लोग फॉर्मूला पे पुट कर देंगे इस पूरे वैल्यू को और हमारा आंसर चुटकियों में निकल जाएगा। तो जैसा कि देख सकते हो दोस्तों हमारा जो यहाँ पे आ चुका है वाई नॉट, वाई नॉट का वैल्यू कितना है मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो वाई नॉट का वैल्यू कितना है, जैसे यहाँ पे एक्स नॉट है उसी तरह ये वाई नॉट है, वाई नॉट का वैल्यू कितना है वन पॉइंट वन। तो हम लोग वाई नॉट की जगह क्या लिखेंगे, सॉरी वन था ना, हाँ वाई नॉट की जगह वन था तो हम वन लेंगे। उसी तरह से फिर प्लस फोर बाई थ्री है तो four by three into H, H का वैल्यू कितना है जीरो पॉइंट वन मैं आपको बताया। उसी तरह से two into F one, F one का वैल्यू हमारा कितना निकला था, वो निकला था one point two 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 one निकला था, माइनस एफ टू का वैल्यू निकला था हमारे पास कितना निकला था one point five two two five निकला था। उसी तरह से plus two into F three, F three का वैल्यू कितना निकला था one point nine two six four. जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो एफ वन का वैल्यू, एफ टू का वैल्यू, एफ थ्री का वैल्यू यहाँ से हमारा निकल, निकल चुका है, ठीक है। ये है एफ नॉट, वन क्या है एफ नॉट, ओके। तो हमारा जो भी एफ वन का वैल्यू है हम उसको लिखे, एफ टू का वैल्यू लिखे और एफ थ्री का वैल्यू लिखे। जैसा कि आप इसको सिंपली सॉल्व करोगे तो उसका जो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा one point six three six six, हमारा वो आंसर आ जाएगा कितना Y four power P, okay. तो हम लोग क्या लिख देंगे, वाई फोर का पी जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे one point six three six six. तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे लिख दूंगा कितना one point six three six six, okay. जैसा कि आपने देखा वाई फोर का वैल्यू हमारा निकल चुका है। उसी तरह हम लोग क्या करेंगे एफ फोर निकालेंगे, क्योंकि हमारे पास एक्स फोर भी है वाई फोर भी है, तो हमको क्या निकालना है एक्स, अब एफ फोर भी निकालना है। तो एफ फोर निकालने के लिए क्या करेंगे, सिंपली वाई फोर का पावर टू देंगे क्योंकि हमारा वाई स्क्वायर है, तो हम देंगे कितना one point six three six six का हम लोग क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे, माइनस जीरो पॉइंट फोर का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा two point five one eight four, okay. तो चलिए अब हम लोग कैरेक्टर फार्मूला लगाते हैं, ठीक है।
क्योंकि आप देख सकते हो कैरेक्टर फार्मूला एफ फोर का ज़रूरत था, इसलिए मैंने यहाँ पे एफ फोर का भी वैल्यू हम लोगों ने यहाँ पे निकाल लिया है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप फार्मूला में देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे फार्मूला लिख, लिख लिया है, मिलन जो हमारा जो फार्मूला क्या है, जो हमारा मिलनेस कैरेक्टर फार्मूला है उसको हम लोगों ने यहाँ पे लिख लिया है। उसके बाद आप सिंपली क्या करो, इसका यहाँ पे सी है तो सी लिख दो, कैरेक्टर है तो अब Y four C equal to आप जितना भी वैल्यू है, वाई टू का वैल्यू हमारे पास कितना निकला था, जो निकला था आप उसको सब <clears throat> डाल दो, वन पॉइंट टू फाइव था, प्लस एच का वैल्यू कितना है जीरो पॉइंट वन, आपको पता ही है, और एफ टू का वैल्यू हमारे पास कितना है वन पॉइंट फाइव, आप देख लो क्योंकि टेबल पे, फिर प्लस फोर है तो फोर इंटू एफ थ्री का वैल्यू हमारे पास कितना निकला था one point nine two six four, फिर प्लस हमारा एफ फोर का वैल्यू अभी जस्ट आपको बताया कितना निकला था two point five one eight four. Okay, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका जो कैरेक्टर का वैल्यू निकलेगा तो वो कितना निकल जाएगा one point six four one five five. ठीक है, तो ये था हमारा <clears throat> Milne's predictor and character formula. ठीक है, तो इसके जो भी हमारा वाई जो प्रीडेक्टर और कैरेक्टर निकलेगा वो अप्रोक्सीमेट क्या होगा, थोड़ा बहुत का अंतर होगा, नहीं तो सब सेम होगा। तो ठीक है, तो कैसे
जैसा कि दोस्तों अभी आपने ये वीडियो जो देखा, अभी रात के बज चुके हैं बारह और मैं अभी तुरंत एडिट करके अपलोड किया हूँ वीडियो को। यदि पसंद आया हो तो ज़रूर आप लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के साथ।